नमस्कार किसान भाइयों, आज धान की खेती करने वाले किसान भाइयों के लिए बहुत ही शानदार वीडियो लेकर आया हूं। यह वीडियो काफी सारे किसान भाइयों के अनुभव जानने के बाद बना रहा हूं और मेरी हमेशा कोशिश रहती है कि किसान भाइयों के लिए बेस्ट जानकारी वाला वीडियो लाऊं, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सभी किसान भाई अच्छे से जानते हैं कि धान की खेती हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है। यह खेती हमारे पूर्वजों के समय से ही की जा रही है। धान यानी चावल, और इसे देश के अंदर करोड़ों किसान द्वारा बोया जाता है। मक्का की फसल के बाद सबसे ज़्यादा यदि उत्पादन हमें मिलता है तो वो धान की खेती के अंदर ही मिलता है। धान में अधिक उत्पादन मिलने के कारण साथ ही इसका अच्छा मूल्य भी मिलता है। अच्छे मूल्य मिलने से परिवार की आर्थिक स्थिति भी मजबूत होती है। लेकिन किसान भाइयों, मैंने देखा है कि कुछ किसान तो धान की खेती के अंदर बहुत अच्छा उत्पादन ले रहे हैं और कुछ किसान को नुकसान हो रहा है। आखिर ये अंतर क्यों आ रहा है? तो चलिए जानते हैं धान की खेती में होने वाले नुकसान के बारे में। मुख्य रूप से दो तरीके के नुकसान हमें देखने को मिलते हैं, एक प्राकृतिक तरीके से, दूसरा तकनीकी ज्ञान के अभाव में। पहला है प्राकृतिक आपदाएं। प्राकृतिक आपदाएं के अंदर सूखा, पानी की कमी होना या कोई भी प्राकृतिक आपदा का आ जाना। दूसरा है तकनीकी ज्ञान का अभाव, जिसमें किसान भाई सही तरीके के बीजों का चयन नहीं करना होता है या फिर सही समय पर बुआई, उचित तरीके का खाद का उपयोग नहीं करना। इसके अलावा कई प्रकार के रोग और कीटों का फसल पर आक्रमण करना। इनमें सबसे जो मुख्य रोग है वो है तना छेदक पत्ती लपेट कीट, जिन्हें हम पत्ती मोड़क के नाम से भी जानते हैं। इनके आक्रमण से किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है और इनके रोकथाम के लिए हम अक्सर उन्हीं परंपरागत पुराने तरीके वाली दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं, जिसका असर बहुत ही कम होता है, जिससे हमारी फसल का उत्पादन गिरता है। काफ़ी सारे किसान भाइयों से बात करने के बाद मैंने जाना कि तना छेदक पत्ता मोड़क जो कीट होते हैं वो उनकी फसल के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक होते हैं और वो कई तरीके की दवाइयों के इस्तेमाल करने के बाद भी उन्हें इनसे छुटकारा नहीं मिलता है और अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते हैं। तो मैंने काफ़ी दिनों तक सर्च किया, काफ़ी सारे प्रगतिशील किसानों से बातचीत करने के बाद मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं एक बेस्ट तना छेदक पत्ता मोड़क नियंत्रण वाली दवाई। ये जो दवाई है सिजेंटा कंपनी की है और सिजेंटा कंपनी हमेशा ही किसान भाइयों के लिए बेस्ट समाधान लेकर आती है। इस दवाई का नाम है incipio, जो कि Plinazolin तकनीक पर आधारित है, जिसका टेक्निकल नाम है आइसोसाइक्लोसेरम। यह नई तकनीक वाली दवाई तना छेदक पत्ता मोड़क कीटों पर बेस्ट कंट्रोल करती है, फसल को हरी भरी रखती है, फसल का जड़ तंत्र काफी मजबूत रखता है, फसल के अंदर काफी अधिक बालियां आती है, जिससे किसान भाइयों को अधिक उत्पादन मिलता है। सही समय पर incipio का छिड़काव करने के बाद ये लंबे समय तक काम करती है, हर प्रकार के मौसम में काम करती है और इसका जो काम करने का तरीका है वो बाकी सारी दवाइयों से अलग तरीके से, और इसका उपयोग आपको रोपाई के 15 से 25 दिनों में करना होता है, जिस कारण से हमारे किसान भाई इसे जादू की खिड़की भी कहते हैं। तो किसान भाइयों, चलिए जानते हैं कि incipio का इस्तेमाल कब और कैसे करना चाहिए।
इसका इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। जब धान की रोपाई हो जाती है उसके 15 से 25 दिनों बाद इसका स्प्रे किसान भाइयों को करना चाहिए। incipio की 120 ml दवाई प्रति एकड़ के लिए पर्याप्त है। इसे 150 से 200 लीटर पानी के साथ मिलाकर फसल पर स्प्रे करना चाहिए। इसका स्प्रे का असर काफी लंबे समय तक फसल पर रहता है। इसका उपयोग करने के बाद किसान भाइयों आपको तना छेदक, पत्ता लपेट यानी पत्ता मोड़क जैसे जिद्दी कीटों से छुटकारा मिल जाता है और इसके इस्तेमाल के बाद आपको बार-बार किसी भी अन्य प्रकार की दवाइयों का स्प्रे करने की जरूरत नहीं होती है, जिससे किसान भाइयों आपका समय और पैसा तो बचता ही है, साथ में फसल में अधिक फुटाव आता है, अधिक बालियां बनती है, जिससे अधिक उत्पादन धान की फसल में हमें मिलता है। जिन किसान साथियों ने incipio का इस्तेमाल किया उन्हें काफी अच्छे परिणाम मिले और वो इस जादू की खिड़की से काफी खुश है। तो आप भी इस बार अपनी धान की फसल में जिद्दी कीटों की रोकथाम के लिए incipio का इस्तेमाल करें और अच्छे रिजल्ट प्राप्त करें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज की यह वीडियो सभी किसान भाइयों के लिए लाभदायक सिद्ध होगी और धान की खेती करने वाले किसान भाइयों को धान में अधिक उत्पादन मिले, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज की इस वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए, जरूरतमंद किसानों तक शेयर करिएगा। जल्दी मुलाकात करेंगे एक और नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय किसान।